जय हिंद साथियों, बात करेंगे Bihar police नई भर्ती 2023 को लेकर। एक बहुत बड़ी अपडेट सामने निकल कर के आई है। अगर आप लोग भी Bihar police के लिए फॉर्म डाले हुए हैं तो यह वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए, ऐसे वीडियो का आप काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार भी कर रहे थे और अब आपका Bihar police के लिए जो फॉर्म डालने की तिथि था 20 जुलाई, वह समाप्त हो चुका है। अब आप लोग यह जानने का प्रयास करेंगे कि कितना फॉर्म डाला गया, आपका कैसा रणनीति होना चाहिए ताकि इतनी बड़ी संख्या में आपका एक रिजल्ट बने, आपका सिलेक्शन हो। ठीक है, इन सारे बिंदुओं पर हम इस वीडियो में अच्छे डिटेल के साथ, तो आइए जान लेते हैं लोग जो फॉर्म को लेकर के फॉर्म डालने का शुरुआत हुआ था इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे सीटों के लिए, वह कब से हुआ था। तो 20 जून 2023 से फॉर्म डालने का शुरुआत होता है और अंतिम तिथि निर्धारित किया गया था 20 जुलाई 2023, जो अब समाप्त हो चुका है। यानी कि अब आप Bihar police के लिए नए आवेदन सीएसबीसी वेबसाइट के माध्यम से या किसी भी वेबसाइट के माध्यम से आप नहीं डाल सकते हैं। यानी कि फॉर्म डालने की अंतिम तिथि पूर्ण रूप से समाप्त हो गई है और सीएसबीसी के इस वेबसाइट पर क्या लग गया है, लॉक लग गया है। यानी कि मैं सीधा तौर पर आपको बोलूं तो किसी चुनाव में जैसे कैंडिडेट जो होते हैं, चुनाव होने के बाद उनका भाग्य बक्से में लॉक हो जाता है, ठीक उसी तरह जितने भी लोग Bihar police के लिए आवेदन किए हैं, फॉर्म डाले हुए हैं, उन सभी का अब क्या है, यानी कि किस्मत लॉक हो चुका है। और यह पूर्ण रूप से उस दिन खुलेगा जिस दिन आपका एग्जाम होगा और एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। खैर, ये तो थोड़ा सा एग्जाम्पल के तौर पे हम आपको समझाने का प्रयास किए। मेन पॉइंट पे हम लोग आते हैं। देखिए, जो फॉर्म डालने का अंतिम तिथि 20 जुलाई था, अब तो यह पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है और आज आपका रह गया 21 जुलाई। अब 21 जुलाई से आप लोग इंतजार कीजिएगा कि एडमिट कार्ड कब आएगा, कब इसका एग्जाम होगा। एग्जाम कब भी हो, एग्जाम के पीछे नहीं भागना है। जब आप फॉर्म डाल दिए हैं, आपका एग्जाम एक ना एक दिन होगा, नहीं होने का कोई सवाल ही नहीं है। अब आपको कैसे सिलेक्शन लेना है, और देखिए ध्यान दीजिए मेरे बातों पर, जो फॉर्म डाला गया है इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे सीटों के लिए, टोटल फॉर्म कितना डाला गया है, तो 27 लाख प्लस में फॉर्म डाला गया है। और इस 27 लाख में अपना एक रिजल्ट के लिए आप कैसे तैयारी कीजिएगा, आपका रणनीति कैसा होना चाहिए ताकि आप इसमें सिलेक्शन ले पाइएगा, इस पे हम ध्यान दे करके आपको समझाने का प्रयास करते हैं। जैसा आप लोग को पता होगा कि जब कोई चुनाव में कैंडिडेट खड़ा होते हैं तो वे वोट लेने के लिए जनता के पास जाते हैं, यानी कि जनता वोट करती है तब वह क्या होते हैं, विजयी होते हैं। लेकिन इस दौर में, इस वैकेंसी में खुद आप कैंडिडेट रहिएगा और खुद आप जनता रहिएगा और खुद अपने कुर्सी के लिए आप लोग खुद एक दिन क्वेश्चन पेपर आपके हाथों में मिलेगा और अपना वोट आप खुद से डाल पाइएगा। यानी कि कहने का मतलब ये है कि आप लोग सफल कैसे होइएगा, इस बात पे आप लोग ध्यान दीजिए। तो आपको रिटर्न आपका अच्छा होना चाहिए, तब भी आप फिजिकल के लिए यानी कि बुलाए जाइएगा, ठीक है। यानी कि आपका रिटर्न सही होगा तब भी आपका मेरिट लिस्ट रिटर्न एग्जाम में निकलेगा और फिजिकल के लिए आपका एडमिट कार्ड जारी होगा। तो आपको फिजिकल से पहले रिटर्न एग्जाम का तैयारी कैसे करना है, तो आप लोग ध्यान रखिए, रिटर्न एग्जाम की तैयारी आप जहां भी है पूरे जोर शोर के साथ करिए और सिलेक्टेड बुक को लेकर के फॉलो कीजिए, ठीक है। प्रैक्टिस सेट डेली लगाइए, क्वेश्चन बैंक पे अपना पकड़ बनाइए और लूसेंट को फॉलो कीजिए, एसपीडी को फॉलो कीजिए। अगर किसी टीचर से आप पढ़ रहे हैं तो आप टीचर के गाइडलाइंस को ज़रूर फॉलो कीजिए, ठीक है। और आप लोग कम से कम 10 प्लस हर्ष प्रत्येक दिन लगातार अपने पढ़ाई पे फोकस रखिए और रिवीजन आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यानी कि जो आप पढ़ते हैं पूरे दिन पूरे रात, उसका रिवीजन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यह रिवीजन ही आपको सफलता दिलाएगा, ठीक है। तो आप लोग उम्मीद करते हैं मेरे बातों को समझ पाए होंगे। और जिन लोग का फिजिकल सही है, सॉरी रिटर्न सही है, वो लोग फिजिकल पे थोड़ा सा अभी से ही ध्यान देंगे। लेकिन सबसे ज़्यादा अभी ध्यान देने की ज़रूरत है आप सभी को रिटर्न एग्जाम के लिए, चूँकि यहाँ पर 27 लाख प्लस में फॉर्म डाला गया है। मैं एक और वीडियो आप सभी के लिए लेकर के आऊँगा जिसमें मैं आपको यानी कि सटीक संख्या बता दूंगा कि हाँ 27 लाख कितना हज़ार आपका फॉर्म डाला गया है या 28 लाख के आसपास गया है, लेकिन 27 लाख आपका फॉर्म डाला गया है, इससे भी अधिक हो जाएगा। और इतने में आप कैसे सफल होइएगा, ठीक है। और देखिए आप लोग एग्जाम के पीछे मत पड़िए, आप लोग रिटर्न एग्जाम का तैयारी कीजिए, यानी कि अपने पढ़ाई को यानी कि मजबूत रखिए। और जिस दिन आपका देखिए एग्जाम होगा, एग्जाम होगा तो इस रिटर्न से यहाँ एग्जाम में आने के लिए आपको स्ट्रांग होकर के आना पड़ेगा, हर तरह से आपको मजबूत होकर के आना पड़ेगा। जो Bihar police का सिलेबस है उस सिलेबस पे अपना पकड़ बना करके आपको आना पड़ेगा। और सिलेबस का वीडियो मैं अवेलेबल बना दिया हूँ, सटीक टॉपिक जो हमेशा एग्जाम में प्रश्न उस टॉपिक से पूछे जाते हैं। और आपको देखिए एग्जाम पास करना है, स्मार्ट स्टडी अपनाना पड़ेगा आपको, कौन से टॉपिक पढ़ना है कौन सा छोड़ना है, ठीक है, तब आप सफल हो पाइएगा।
और देखिए एग्जाम कभी भी हो आपका, चाहे अक्टूबर में हो, नवंबर में हो, दिसंबर में हो, कभी भी हो, आपका क्वेश्चन बैंक और आपके सिलेबस पे आपका पकड़ होना चाहिए, तभी आप इतने संख्या में जो फॉर्म डाला गया है उसमें आपका एक रिजल्ट बन पाएगा। सभी का तो रिजल्ट नहीं बनेगा, बनेगा उसी का रिजल्ट जो लड़ेगा इस रात से, इस दिन से। यही समय है, नहीं तो कुछ बन जाइए और नहीं तो यहाँ से पीछे आ जाइए। तो आप बनने के लिए आवेदन किए हैं bihar police के लिए, तो आपको बुक के साथ, क्लास के साथ, नोट्स के साथ लड़ना पड़ेगा। और देखिए, और साथ साथ प्रैक्टिस तो मैं बताया हूँ करना पड़ेगा। और इस प्रैक्टिस के लिए आप लोग ध्यान रखिए कि डेली सुबह के 9 बजे मैं प्रैक्टिस सेट टॉपिक वाइज कराता हूँ। इस प्रैक्टिस सेट से भी आप जुड़ सकते हैं, लेकिन आप लोग उसी टाइम जुड़िए जिस टाइम प्रैक्टिस सेट चल रहा है। केवल यूट्यूब पर दिन रात केवल वीडियो देखने से आपका सिलेक्शन नहीं होगा। आप लोग एक रूटीन बनाइए और अपने सब्जेक्ट टॉपिक को फॉलो कीजिए। बस जो प्रैक्टिस का समय है उस टाइम आकर के आप जुड़िए, वहाँ से प्रैक्टिस कीजिए, बाकी अपना समय आप बुक के साथ, क्लास के साथ बिताइए। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ पाए होंगे और मैं डिटेल से बात करूंगा अगले वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।